Hello students, welcome to today's class. तो सुनो, आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे क्लास नाइन्थ के कंप्यूटर के चैप्टर 11 के बचे हुए टॉपिक्स को। तो चैप्टर 11 को हम डिस्कस कर रहे थे और चैप्टर 11 का एक पार्ट ऑलरेडी मैं बना चुका हूँ। अगर आप लोगों ने उस पार्ट को नहीं देखा है तो आप लोग देख लीजिएगा। उस वीडियो का जो लिंक है वो आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग उसको चेक कर लेना। तो आज का ये जो है इस चैप्टर का पार्ट टू है, जिसमें कि हम इस चैप्टर के बचे हुए टॉपिक को डिस्कस करेंगे। और देखिए, बहुत सारे बच्चों के मेरे पास में कमेंट आते हैं कि सर हमारी बुक में जो है चैप्टर 11 ये है या चैप्टर 11 का नाम जो है वो डिफरेंट है। तो देखिए, इस चीज़ से आप लोगों को कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। बस आपको जो है क्लास नाइन्थ के कंप्यूटर का सिलेबस चेक करना है कि सिलेबस में आपके जो टॉपिक्स हैं वो आपकी बुक में दे रखे हैं या नहीं दे रखे हैं। क्योंकि क्लास नाइन्थ के कंप्यूटर की अगर हम बात करें तो सभी बुक्स में सिमिलर टॉपिक्स होते हैं। बस बुक्स में क्या होता है, चैप्टर के नेम जो है डिफरेंट होते हैं, लेकिन टॉपिक जो है वो सब में सेम ही होते हैं। बस टॉपिक जो है आगे पीछे हो सकते हैं, लेकिन होती सारी चीज़ें वही हैं। तो इस चीज़ से आप लोगों को कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। आपको जो है बस ये देख लेना है कि आपके सिलेबस में PowerPoint है या नहीं है। अगर है तो आपको जो है यहाँ पे सारी चीज़ों को ध्यान से देखना है। आपको इस चीज़ से कंफ्यूज नहीं होना है कि मेरी बुक में चैप्टर का नेम डिफरेंट है। बस आपको जो है टॉपिक्स को मैच कर लेना है। तो I hope आप लोग का चैप्टर के नेम के रिगार्डिंग कंफ्यूजन दूर हो गया होगा। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और डिस्कस करते हैं इस चैप्टर के बचे हुए टॉपिक्स को। तो लास्ट वीडियो को हमने यहाँ पे एंड करा था, हम डिस्कस करने वाले थे basic elements of a slide, मतलब जो स्लाइड होती है उसके बेसिक एलिमेंट्स क्या-क्या होते हैं, तो उनको यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं। तो चलिए बात करते हैं। देखिए यहाँ पे इस तरीके से स्लाइड आ रही है। अब इस स्लाइड के एलिमेंट्स की अगर हम बात करें तो यहाँ पे देखिए पहला एलिमेंट है बैकग्राउंड, मतलब कि यहाँ पे जो कलर आपको दिख रहा है ये इस स्लाइड की बैकग्राउंड है। तो बैकग्राउंड में आप जो है कोई भी कलर लगा सकते हैं। नेक्स्ट एलिमेंट की अगर हम बात करें तो नेक्स्ट एलिमेंट है टाइटल, जो कि आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा है। हर स्लाइड में जो है आपके टाइटल होता है, तो टाइटल को भी जो है आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग एडजस्ट कर सकते हैं। बात करते हैं अगले एलिमेंट की, जो कि है बॉडी टेक्स्ट, मतलब कि यहाँ पे जो टेक्स्ट दिख रहे हैं आपको, इनको हम बोलते हैं बॉडी टेक्स्ट। यहाँ पे जो आप कंटेंट टाइप करते हैं, जो भी आपका कंटेंट है उसको आप यहाँ पे लिखते हैं। टाइटल आपका ऊपर हो जाता है और उस टाइटल के बारे में इंफॉर्मेशन आप यहाँ पे टाइप करते हैं। बात करते हैं अगले एलिमेंट की, जो कि है फुटर। तो फुटर भी जो आप अपनी स्लाइड में लगा सकते हैं, जो कि आपको नॉर्मली बॉटम पे देखने को मिलता है। जैसे कि हमने एम एस वर्ड में पढ़ा था हेडर एंड फुटर, तो वही फुटर है यहाँ पे। अगर आपको जो है कॉमन इन्फॉर्मेशन हर एक स्लाइड पर डिस्प्ले करानी है तो आप फुटर को अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगले एलिमेंट की अगर हम बात करें तो यहाँ पे जो है आप अपनी स्लाइड में डेट को भी इंसर्ट करा सकते हैं। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर डेट डिस्प्ले हो रही है। तो अगर आप चाहते हैं कि जिस दिन भी आपने स्लाइड क्रिएट करी है या प्रेजेंटेशन क्रिएट करी है उस डेट को डिस्प्ले कराना, तो वो भी आप कर सकते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पे स्लाइड में आते हैं स्लाइड नंबर। नंबर्स को भी जो आप डिस्प्ले करा सकते हैं कि करंटली आपकी ये कौन सी स्लाइड है, जितनी भी स्लाइड्स होंगी सब पे नंबर लग के आ जाएंगे। तो ये कुछ बेसिक एलिमेंट होते हैं एक स्लाइड के। आई होप आपको क्लियर हो गए होंगे। अब हम डिस्कस करेंगे स्लाइड के लेआउट्स को कि स्लाइड में क्या-क्या लेआउट्स होते हैं, तो उन लेआउट्स को हम डिस्कस करने वाले हैं। तो देखिए PowerPoint में जो है आपको डिफरेंट टाइप के जो है Slide layout देखने को मिल जाते हैं, जिनको कि आप एक्सेस कर सकते हैं होम टैब से। होम टैब पे जाएंगे और यहाँ पे आपको जो है स्लाइड ग्रुप देखने को मिल जाएगा और इसमें आपको मिलेगा layout बटन। तो इस बटन पर क्लिक करेंगे तो कुछ इस तरीके से आपके सामने जो है डिफरेंट टाइप के layout आ जाएंगे। तो चलिए इन सारे लेआउट्स को वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पे टाइटल Slide की। यहाँ पे देखिए सबसे पहला वाला है, ये है टाइटल Slide. तो इसकी हेल्प से आप क्या कर सकते हैं, टाइटल को ऐड कर सकते हैं और कुछ टेक्स्ट को ऐड कर सकते हैं। मतलब कि अगर आपको ऐसी Slide ऐड करनी है जहाँ पे कि सिर्फ टाइटल होगा और थोड़ा बहुत पैराग्राफ आपको लिखना है, तो इस काम के लिए आप सिलेक्ट करेंगे टाइटल ओनली वाली Slide. बात करते हैं अगले layout की, जो कि है टाइटल एंड कंटेंट। तो टाइटल एंड कंटेंट वाला layout जो है वो कुछ इस तरीके से आपके सामने आ रहा होता है। तो यहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जो आप एक टाइटल को ऐड कर सकते हैं और इसके अलावा जो आपको एक बॉडी पार्ट मिल जाता है जहाँ पे कि आप टेक्स्ट ऐड कर सकते हैं। मतलब कि Slide में आप एक टाइटल ऐड करेंगे और नीचे का जो एरिया होगा उसमें जो आप टेक्स्ट ऐड करेंगे। जो भी टेक्स्ट आप ऐड करना चाहते हैं वो ऐड कर सकते हैं। और टेक्स्ट के अलावा बॉडी वाले पार्ट में आप अदर एलिमेंट्स को भी इंसर्ट करा सकते हैं, जैसे कि चार्ट्स हो गए, टेबल्स हो गई, वीडियो क्लिप हो गई, या फिर पिक्चर हो गई, या फिर अगर आपको कोई स्मार्ट आर्ट एंटर करनी है तो इस टाइप की चीज़ें भी इंसर्ट कर सकते हैं। मतलब कि जो नीचे का एरिया होगा यहाँ पे इन सारी चीज़ों को आप इंसर्ट करा सकते हैं। बात करते हैं अगले layout की। तो अगला layout है सेक्शन हेडर। तो सेक्शन हेडर की अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके से आपको दिख जाता है और इस वाले layout की हेल्प से आप सेपरेट कर सकते हैं डिफरेंट सेक्शंस को एक प्रेजेंटेशन में। मतलब कि अगर आप चाहते हैं कि प्रेजेंटेशन में डिफरेंट सेक्शंस रखना तो आप जो है इस वाले Slide की हेल्प से कर सकते हैं। और इसके अलावा अगर आप चाहें तो टाइटल Slide जो होती है उसके अल्टरनेट के तौर पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं। बात करते हैं अगले layout की, जो कि है टू कंटेंट। तो टू कंटेंट की अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके से दिख रहा होता है। अगर आपको जो है पेज को डिवाइड करके दो पार्ट में कंटेंट को डिस्प्ले कराना है तो आप जो है टू कंटेंट वाले layout को सिलेक्ट करेंगे। तो इस वाले Slide में आपको दो layout बॉक्सेस मिल जाते हैं जहाँ पे कि आप टेक्स्ट भी ऐड कर सकते हैं या फिर अगर आप चाहें तो कोई और एलिमेंट भी इंसर्ट करा सकते हैं, जैसे कि चार्ट है, टेबल है, मीडिया है या फिर कोई पिक्चर है, उसको भी आप इंसर्ट करा सकते हैं। बेसिकली जो आपकी Slide होगी वो दो पार्ट में डिवाइड होकर आएगी। बात करते हैं अगले layout की, जो कि है कंपैरिजन। तो कंपैरिजन layout की अगर हम बात करें तो ये इस तरीके से आपके सामने आ रहा होता है और इस वाले layout को हम यूज़ करते हैं कंटेंट को कंपेयर करने के लिए। मान लीजिए आपको दो टर्म्स को डिफरेंशिएट करना है तो आप जो है कंपैरिजन वाली Slide को यूज़ करेंगे। बेसिकली ये Slide भी जो है टू कंटेंट वाले layout की तरह ही होती है, लेकिन यहाँ पे जो है आपको एक एडिशनल टेक्स्ट बॉक्स मिल जाता है जिसकी हेल्प से आप जो है मेन टॉपिक को मेंशन कर सकते हैं। यहाँ पे मेन टॉपिक रहेगा और उसके बाद में जो आपके दो बॉक्सेस रहेंगे, एक साइड में पहला टर्म लिखेंगे और दूसरी साइड में सेकंड टर्म लिखेंगे और उसके बाद में दोनों के डिफरेंसेस आप डिफाइन कर देंगे। तो कुछ इस तरीके से जो है कंपेरिजन वाली Slide को यूज़ किया जाता है। बात करते हैं अगले layout की, जो कि है टाइटल ओनली Slide. तो टाइटल ओनली की अगर हम बात करें तो कुछ इस तरीके से दिख रहा होता है। तो यहाँ पे बेसिकली टाइटल आपको देखने को मिल जाता है और इसके अलावा जो आपको कोई और कंटेंट पैनल देखने को नहीं मिलेगा। तो अगर आपको अपनी Slide में सिर्फ और सिर्फ टाइटल को इंसर्ट कराना है तो आप जो है इस Slide का यूज़ कर सकते हैं। बात करते हैं अगले layout की, जो कि है ब्लैंक। तो ब्लैंक वाला जो layout है वो कुछ इस तरीके से दिख रहा होता है और यहाँ पे जो आपको कोई भी एलिमेंट देखने को नहीं मिलता है। ये जो Slide होती है कंप्लीटली ब्लैंक होती है और इस Slide को आप डिजाइन कर सकते हैं अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग, जैसी आपकी नीड है वैसे आप इसको डिजाइन कर सकते हैं। बात करते हैं अगले layout की, जो कि है कंटेंट विद कैप्शन स्लाइड। तो इस वाले में जो कंटेंट होगा वो आपका राइट साइड में जो है प्लेस हो जाएगा। मतलब कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से जो ऑप्शन आ रहा है, तो इस वाले एरिया में जो आप कंटेंट को प्लेस कर देंगे और इसके अलावा जो एरिया आ रहा है यहाँ पे जो आपका कैप्शन रहेगा। इसके अलावा अगर आप चाहें तो नीचे के साइड में कोई भी एलिमेंट को इंसर्ट कर सकते हैं, जैसे कि चार्ट है, पिक्चर है, मीडिया है, इस तरीके का कोई भी एलिमेंट यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को ये लेआउट भी क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं अगले लेआउट की। तो अगला लेआउट है यहाँ पे पिक्चर विद कैप्शन, जो कि आपको यहाँ पे इस तरीके से देखने को मिल जाता है। अगर आप जो है ओल्डर वर्जन यूज़ करेंगे तो वहाँ पे थोड़ा सा डिफरेंट टाइप का देखने को मिलेगा। तो अभी जो यहाँ पे मैंने डिस्प्ले करा है ये लेटेस्ट वर्जन के अकॉर्डिंग है। तो यहाँ पे बेसिकली क्या होता है, आप जो है एक पिक्चर को इंसर्ट करा सकते हैं और साथ साथ उस पिक्चर के बारे में आप कैप्शन भी इंसर्ट कर सकते हैं। पिक्चर जो है राइट साइड में रहेगी और जो कैप्शन आप लगाएंगे वो लेफ्ट साइड में लगाएंगे और साथ साथ आप जो है कैप्शन के साथ में टेक्स्ट भी नीचे लिख सकते हैं। तो इस तरीके से सारे लेआउट जो है आपको देखने को मिल जाते हैं एम एस PowerPoint में, जिनको कि आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि किस तरीके से हम PowerPoint में एक ब्लैंक प्रेजेंटेशन को क्रिएट कर सकते हैं। तो ब्लैंक प्रेजेंटेशन को क्रिएट करना ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूँ, एक बार फिर से यहाँ पे बता दे रहा हूँ। देखिए, इसको क्रिएट करने के लिए आपको जो है सिंपली फाइल टैब पे जाना होगा और फाइल टैब में जाके न्यू के ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके की विंडो आ जाएगी और यहाँ से जो आपको ब्लैंक प्रेजेंटेशन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है, जो कि कुछ इस तरीके से आ रहा होगा। तो यहाँ पे आप क्लिक कर देंगे, जैसे क्लिक करेंगे एक न्यू ब्लैंक प्रेजेंटेशन क्रिएट हो जाएगी। तो आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। अब हम बात कर लेते हैं कि किस तरीके से हम जो अपनी स्लाइड में टेक्स्ट को ऐड कर सकते हैं। तो प्रेजेंटेशन में आप जो है बहुत ईजिली टेक्स्ट को ऐड कर सकते हैं। अगर मान लीजिए आपको टाइटल ऐड करना है तो आप क्या करेंगे, simply click to add title, ये प्लेस होल्डर जो आ रहा होता है इसमें आप क्लिक कर देंगे और उसके बाद में टाइपिंग स्टार्ट कर देंगे। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं लिख के आ रहा है क्लिक टू ऐड टाइटल, यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ क्लिक करके आप जो है अपना टाइटल टाइप कर सकते हैं। इसके अलावा सब टाइटल को टाइप करने के लिए सिंपली आपको जो है क्लिक टू ऐड सबटाइटल इस नाम से जो प्लेस होल्डर आ रहा होगा उसमें क्लिक कर देना है और उसके बाद में आप जो है वहाँ पे सब टाइटल को टाइप कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं आ रहा है क्लिक टू ऐड सबटाइटल, तो यहाँ पे क्लिक करके आप जो है सब टाइटल को ऐड कर सकते हैं। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं बिल्ट इन टेम्पलेट्स की। तो देखिए PowerPoint में जो है आपको टेम्पलेट मिल जाते हैं। Template basically pre design layouts होते हैं जिसमें कि आपको स्टाइल देखने को मिल जाता है, कलर देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा फोन्ट्स एंड प्लेस होल्डर भी आपको देखने को मिल जाता है। मतलब कि पहले से जो है बना बनाया टेम्पलेट होता है, वहाँ पे जो आप कंटेंट को मॉडिफाई कर सकते हैं। कलर वगैरह जो है ऑलरेडी वहाँ पे अप्लाई किए हुए होंगे, बस जो है आपको अपना कंटेंट को वहाँ टाइप करना होगा। तो चलिए बात करते हैं कि PowerPoint में हम किस तरीके से बिल्ट इन टेम्पलेट को यूज़ कर सकते हैं। तो इनको यूज़ करने के लिए सिंपली आपको जो है फाइल टैब पे क्लिक करना होगा और वहाँ मिल जाएगा आपको न्यू का ऑप्शन, उस पर क्लिक कर देंगे। तो जैसे न्यू का ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे तो वहाँ पे जो है available template and theme section के अंदर जो है आपको सैम्पलेट टेम्पलेट देखने को मिल जाएंगे। तो आप जो है उनमें से अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग कोई भी टेम्पलेट सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे टेम्पलेट आ रहे हैं, तो जो भी आपको सिलेक्ट करना है उस पर आप क्लिक करके सिलेक्ट कर सकते हैं। देखिए इसको मैं आपको प्रैक्टिकली भी करके दिखा दे रहा हूँ।
देखिए यहाँ पे PowerPoint में करते हैं। तो मान लीजिए मुझे जो है यहाँ पे टेम्पलेट को अप्लाई करना है, तो मैं क्या करूँगा, सिंपली फाइल टैब में जाऊँगा और यहाँ पे देखिए बहुत सारे टेम्पलेट्स आ रहे हैं। अगर आपको और भी ज़्यादा टेम्पलेट चाहिए तो आप जो है यहाँ पे मोर थीम पे क्लिक कर देंगे और जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से और भी जो है आपको थीम्स देखने को मिल जाएंगी, जिनको कि आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप चाहें तो ऑनलाइन भी जो है और ज़्यादा टेम्पलेट सर्च कर सकते हैं। यहाँ पे जो है आपको सिंपली टेम्पलेट के नेम को टाइप कर देना है, तो उस टाइप के जो टेम्पलेट अवेलेबल होंगे वो आपके सामने डिस्प्ले हो जाएंगे, उनमें से आप चूज़ कर सकते हैं। तो अभी के लिए मान लीजिए इस वाले टेम्पलेट को मैं यूज़ करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, सिंपली इस पर क्लिक कर दूंगा और जैसे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे जो है क्रिएट का बटन आ जाएगा। तो इस क्रिएट का बटन पर आपको क्लिक कर देना है। देखिए मैं क्लिक करता हूँ, जैसे क्लिक करा है तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से पूरा टेम्पलेट आ गया है और यहाँ पे अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैं टेक्स्ट को चेंज कर सकता हूँ। देखिए यहाँ पे कलर्स वगैरह जो है ऑलरेडी अप्लाई किए हुए आ रहे हैं। इसके अलावा जो फॉन्ट स्टाइल है, फॉन्ट का साइज है, वो भी यहाँ पे ऑलरेडी अप्लाई किया हुआ है। बस मुझे जो है यहाँ पे टेक्स्ट को रिप्लेस करना है। यहाँ पे जो भी टॉपिक होगा उसे टाइप कर दूंगा और उसके बाद में यहाँ पे उसकी डिटेल को टाइप कर सकता हूँ। तो इस तरीके से PowerPoint में आप जो है बिल्ट इन टेम्पलेट को यूज़ करके अपने प्रेजेंटेशन को क्रिएट कर सकते हैं। आई होप आप लोग को क्लियर हो गया होगा। अब हम बात कर लेते हैं कि किस तरीके से हम प्रेजेंटेशन को सेव कर सकते हैं। तो प्रेजेंटेशन को सेव करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। सेव करने के लिए आपके पास में मल्टीपल ऑप्शंस होते हैं, जिसमें कि पहला ऑप्शन तो यह है कि आप क्या कर सकते हैं, क्विक एक्सेस टूल बार से सेव के ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हैं, तो आपकी जो प्रेजेंटेशन होगी वो सेव हो जाएगी। इसके अलावा अगर आप चाहें तो फाइल टैब में क्लिक करके सेव का ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, तब भी जो आपकी प्रेजेंटेशन होगी वो सेव हो जाएगी। इसके अलावा अगर आप चाहें तो शॉर्टकट की का भी यूज़ कर सकते हैं, जो कि होती है control plus S. Control S का यूज़ करके भी आप प्रेजेंटेशन को सेव कर सकते हैं। तो चलिए प्रैक्टिकली जो है मैं आपको प्रेजेंटेशन को सेव करके दिखा देता हूँ। तो मान लीजिए इस प्रेजेंटेशन को मुझे सेव करना है, तो इसको जो मैं यहाँ से क्विक एक्सेस टूल बार से सेव का बटन पर क्लिक करके भी सेव कर सकता हूँ। इसके अलावा यहाँ पे फाइल टैब में जाके और यहाँ पे देखिए मिल जाएगा सेव का बटन, तो इस पर क्लिक करके भी हम इसको सेव कर सकते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे जो है आपसे पूछा जाएगा कि आपको प्रेजेंटेशन को कहाँ सेव करना है, तो यहाँ से आप ब्राउज कर सकते हैं, जहाँ पे भी आपको प्रेजेंटेशन सेव करनी है आप जो अपने कंप्यूटर से लोकेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि मैंने जो है यहाँ पे डेस्कटॉप पर प्रेजेंटेशन के नाम से फोल्डर बना रखा है, तो उसमें जो है मैं प्रेजेंटेशन को सेव कर रहा हूँ। तो इसी तरीके से आप भी अपने कंप्यूटर में कोई भी लोकेशन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो लोकेशन सेलेक्ट करने के बाद में आपको सेव के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो प्रेजेंटेशन होगी वो सेव हो जाएगी। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अब हम बात करेंगे कि अगर मान लीजिए हमें प्रेजेंटेशन को पासवर्ड के साथ में सेव करना है तो वो हम किस तरीके से कर सकते हैं, जिससे कि हमारी प्रेजेंटेशन को कोई ओपन ना कर पाए। तो चलिए बात करते हैं। तो प्रेजेंटेशन पर पासवर्ड को सेट करने के लिए अलग-अलग वर्जन में जो है अलग-अलग मेथड होते हैं। जैसे कि अगर मान लीजिए एम एस ऑफिस का लेटेस्ट वर्जन यूज़ कर रहे हैं तो उस केस में आपको जो है फाइल टैब में जाना होगा, वहाँ मिलेगा आपको इन्फो का ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे और उसके बाद में आपको ऑप्शन मिल जाएगा प्रोटेक्ट प्रेजेंटेशन। तो जैसे इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे आपको मिल जाएगा एक ऑप्शन इनक्रिप्ट विद पासवर्ड। तो इसकी हेल्प से आप जो है पासवर्ड सेट कर सकते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से ऑप्शन आ रहे हैं, तो आपको जो है इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और उसके बाद में जो आपको पासवर्ड टाइप कर देना है। और अगर मान लीजिए आपके पास में ओल्डर वर्जन है एम एस ऑफिस का, तो उस केस में आप फाइल टैब में जाएंगे, वहाँ पे सेव का ऑप्शन मिल जाएगा और उसके बाद में टूल टैब के ड्रॉप डाउन मेन्यू में जाएंगे और वहाँ से जो है जनरल का ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और उसमें जो है आपको पासवर्ड का ऑप्शन मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो हम आपको प्रैक्टिकली लेटेस्ट वर्जन में लगा के दिखा रहा हूँ कि किस तरीके से आप अपने प्रेजेंटेशन पे पासवर्ड लगा सकते हैं। तो देखिए यहाँ पे करते हैं, तो मान लीजिए मुझे जो है इस प्रेजेंटेशन में पासवर्ड लगाना है, तो मैं क्या करूँगा, फाइल टैब पे क्लिक करूँगा और यहाँ पे देखिए मिल रहा है इन्फो वाला ऑप्शन, इस पर मैं क्लिक करूंगा और यहाँ पे देखिए मुझे ऑप्शन मिल जा रहा है प्रोटेक्ट प्रेजेंटेशन। तो इस ऑप्शन पर मैं क्लिक करूंगा और इसमें मुझे ऑप्शन मिल रहा है इनक्रिप्ट विद पासवर्ड, तो इस पर क्लिक कर दूंगा और इसके बाद मैं यहाँ पे पासवर्ड टाइप कर दूंगा। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मैं कर देता हूँ यहाँ पे वन टू थ्री, फिर ओके कर देंगे। दोबारा से पासवर्ड मांगेगा, फिर से सेम पासवर्ड को टाइप कर देंगे, फिर मैं कर देता हूँ वन टू थ्री और फिर फाइनली ओके कर देंगे। तो इस तरीके से जो आपकी प्रेजेंटेशन है उस पर पासवर्ड लग जाएगा। अब इस प्रेजेंटेशन को जैसे आप क्लोज करेंगे और दोबारा से जब इसको ओपन करेंगे तो ये पासवर्ड मांगेगा। देखिए मैं यहाँ पर ओपन करके दिखाता हूँ। तो देखिए प्रेजेंटेशन को क्लोज करने के बाद में मैं उस फोल्डर के अंदर आ गया हूँ जहाँ पे कि मैंने प्रेजेंटेशन को सेव करा था। तो इस प्रेजेंटेशन को मैं ओपन करता हूँ राइट क्लिक करके। तो जैसे ही मैं ओपन कर रहा हूँ तो देखिए यहाँ पे पासवर्ड मांग रहा है। अब जैसे ही मैं पासवर्ड टाइप करूँगा ये प्रेजेंटेशन जो है ओपन हो जाएगी। देखिए ओके करता हूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं प्रेजेंटेशन ओपन हो गई है। तो I hope आप लोग को क्लियर हो गया होगा कि किस तरीके से PowerPoint में आप जो है अपनी प्रेजेंटेशन पर पासवर्ड लगा सकते हैं। अब बात करते हैं कि हम प्रेजेंटेशन को क्लोज कैसे कर सकते हैं। तो प्रेजेंटेशन को क्लोज करने के मल्टीपल वेज होते हैं। पहला तरीका यह है कि आप जो है फाइल टैब में जाके क्लोज वाले बटन पर क्लिक कर सकते हैं। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरीके का डायलॉग बॉक्स आ जाएगा और ये डायलॉग बॉक्स तब आता है जब आपने प्रेजेंटेशन को सेव नहीं कर रखा हो या फिर प्रेजेंटेशन आपकी सेव है ऑलरेडी, लेकिन आपने जो है उस प्रेजेंटेशन को ओपन करके उसमें जो भी चेंजेस करे हैं उनको आपने सेव नहीं किया हो। तो ये बेसिकली इसमें बोलता है कि जो भी आपने चेंजेस करे हैं उनको आप सेव करना चाहते हैं तो सेव पे क्लिक कर सकते हैं और अगर आपको सेव नहीं करने हैं तो आप जो है यहाँ पे डोंट सेव के ऑप्शन को भी क्लिक कर सकते हैं। तो इससे जो आपकी प्रेजेंटेशन डायरेक्टली क्लोज हो जाएगी, सेव नहीं होगी। इसके अलावा आप जो है डायरेक्टली क्लोज बटन का यूज़ करके भी प्रेजेंटेशन को क्लोज कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि अगर आप चाहें तो आपकी ऑलरेडी अगर बनी हुई कोई प्रेजेंटेशन है तो उसको भी आप जो है डायरेक्टली PowerPoint में ओपन कर सकते हैं। किस तरीके से करेंगे, देखिए ओपन करने के भी जो है मल्टीपल वेज हैं। पहला तरीका यह है कि आप फाइल टैब में जाइए और वहाँ मिल जाएगा आपको ओपन का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करेंगे और जैसे ही क्लिक करेंगे तो डायलॉग बॉक्स खुल जाएगा। तो जहाँ पे भी आपके प्रेजेंटेशन वहाँ सेलेक्ट करके आप उसको ओपन कर सकते हैं। दूसरा तरीका यह है कि आप जो है क्विक एक्सेस टूल बार से ओपन वाले बटन पर क्लिक कर दें, तब भी जो है आपका सेम काम हो जाएगा। इसके अलावा अगर आप चाहें तो शॉर्टकट की का भी यूज़ कर सकते हैं जो कि होती है ओपन के लिए कंट्रोल प्लस ओ। तो चलिए इसको मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखा देता हूँ।
देखिए यहाँ PowerPoint में करते हैं तो जो प्रेजेंटेशन हमने सेव करी है उसी को हम ओपन करके देखते हैं। हम जाएंगे इस काम को करने के लिए फाइल टैब में और यहाँ पे देखिए आ रहा है ओपन का ऑप्शन, इस पर क्लिक करेंगे और इसके बाद में देखिए आ रहा है ब्राउज का ऑप्शन। अगर आपकी प्रेजेंटेशन यहाँ पर रिसेंट में शो हो रही है तो आप यहाँ से भी डायरेक्टली क्लिक करके ओपन कर सकते हैं, लेकिन अगर यहाँ पे शो नहीं हो रही है तो आप जो है यहाँ पे ब्राउज वाले बटन पर क्लिक करेंगे और इस तरीके से डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे जो है लोकेशन सेलेक्ट कर लेनी है कि आपकी प्रेजेंटेशन कहाँ पे सेव है और उसके बाद में प्रेजेंटेशन को सिलेक्ट करके ओपन के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे तो जो आपकी प्रेजेंटेशन होगी वो ओपन हो जाएगी। यहाँ पे हमने प्रेजेंटेशन में पासवर्ड लगा रखा है तो इसलिए पासवर्ड मांग रहा है, मैं टाइप कर देता हूँ और ओके कर देते हैं। तो इस तरीके से जो प्रेजेंटेशन है वो ओपन हो जाएगी। इसके अलावा हमने बात करी कि किस तरीके से हम प्रेजेंटेशन को क्लोज कर सकते हैं। तो क्लोज करने के लिए आपको जो है फाइल टैब में जाना है और यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ रहा है क्लोज का, इस पर आप क्लिक कर देंगे तो आपकी प्रेजेंटेशन जो है क्लोज हो जाएगी। इसके अलावा अगर आप चाहें तो यहाँ पे जो क्लोज बटन आ रहा होता है इस पर क्लिक करके भी प्रेजेंटेशन को क्लोज कर सकते हैं। देखिए मैं क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन दे रहा है ये कि प्रेजेंटेशन जो है वो आपकी सेव नहीं है। तो अगर आपको सेव करनी है तो सेव वाले बटन पर क्लिक करेंगे और सेव नहीं करनी है तो इस वाले बटन पर क्लिक कर देंगे। तो अभी के केस में मुझे जो है इसको सेव नहीं करना है, मैं यहाँ पर क्लिक कर दूंगा डोंट सेव पे। तो इस तरीके से हमारी प्रेजेंटेशन क्लोज हो गई है। आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से आपकी बनी हुई प्रेजेंटेशन को आप PowerPoint में ओपन कर सकते हैं और उसको किस तरीके से आप क्लोज कर सकते हैं। अब हम बात करेंगे कि किस तरीके से हम प्रेजेंटेशन को एडिट कर सकते हैं या फिर उसको किस तरीके से फॉर्मेट कर सकते हैं। तो देखिए PowerPoint में आपको काफ़ी सारे एडिटिंग एंड फॉर्मेटिंग फीचर्स मिल जाते हैं जिनकी हेल्प से आप प्रॉपर तरीके से अपनी प्रेजेंटेशन को एडिट कर सकते हैं या फिर फॉर्मेट कर सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं कि अगर आपको अपनी प्रेजेंटेशन में टेक्स्ट को टेक्स्ट बॉक्स की हेल्प से ऐड कराना हो तो आप किस तरीके से कर सकते हैं। तो देखिए PowerPoint में टेक्स्ट बॉक्स मिल जाता है जो कि आपको इंसर्ट टैब के टेक्स्ट ग्रुप में देखने को मिल जाता है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं इस तरीके से टेक्स्ट ग्रुप आ रहा होता है और इसमें जो है कुछ इस तरीके से टेक्स्ट बॉक्स दे रखा होता है। तो इसकी हेल्प से आप अपनी स्लाइड में कहीं पे भी टेक्स्ट को ऐड करा सकते हैं। देखिए इसको मैं आपको प्रैक्टिकली करके दिखाता हूँ। तो मान लीजिए इस तरीके से मेरी स्लाइड बनी हुई है और मुझे जो है इस जगह पर टेक्स्ट को ऐड करना है, तो इस काम को जो है मैं टेक्स्ट बॉक्स की हेल्प से कर सकता हूँ। किस तरीके से करेंगे, इस काम को करने के लिए इंसर्ट टैब पे जाएंगे और यहाँ पे देखिए आ रहा है टेक्स्ट ग्रुप जिसमें कि ये टेक्स्ट बॉक्स दे रखा है। तो इस टेक्स्ट बॉक्स पे मैं क्लिक कर दूंगा और क्लिक करने के बाद में जहाँ पे भी मुझे टेक्स्ट को राइट करना है वहाँ जाके जो है मैं इस तरीके से ड्रॉ कर दूंगा और इसके बाद में यहाँ पे मैं टाइप कर सकता हूँ। जो भी मैं टाइप करना चाहूँ वो मैं यहाँ पे टाइप कर सकता हूँ। तो इस तरीके से कहीं पे भी जो आप अपनी स्लाइड में टेक्स्ट को इंसर्ट करा सकते हैं टेक्स्ट बॉक्स की हेल्प से। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं फॉर्मेटिंग की। तो अगर आपको टेक्स्ट को फॉर्मेट करना है तो जो है आपको होम टैब पे फ़ॉन्ट ग्रुप मिल जाता है जो कि कुछ इस तरीके से दिख रहा होता है और यहाँ से जो है फ़ॉन्ट को चेंज कर सकते हैं, फ़ॉन्ट के साइज को चेंज कर सकते हैं, टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं, इटैलिक कर सकते हैं, अंडरलाइन कर सकते हैं। मतलब कि काफ़ी सारे टाइप के जो है आपको फॉर्मेटिंग फीचर मिल जाते हैं जिनको कि आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। देखिए इनको भी जो हम आपको प्रैक्टिकली अप्लाई करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे PowerPoint में करते हैं। तो मान लीजिए ये जो टेक्स्ट मैंने एंटर करे हैं इनको जो है मुझे फॉर्मेट करना है, तो मैं क्या करूँगा, इनको सेलेक्ट कर लूँगा और सेलेक्ट करने के बाद में होम टैब के फ़ॉन्ट ग्रुप से मैं फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकता हूँ। जैसे कि मान लीजिए यहाँ पे जो है मुझे फ़ॉन्ट को चेंज करना है तो फ़ॉन्ट को मैं चेंज कर सकता हूँ।
इसके अलावा यहाँ पे जो है मैं साइज़ को भी चेंज कर सकता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं इस तरीके से मैंने साइज़ को चेंज कर दिया है। इसके अलावा अगर आप चाहें तो इन टेक्स्ट को बोल्ड कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए बोल्ड का ऑप्शन आ रहा है, इटैलिक का ऑप्शन है और साथ साथ यहाँ पे अंडरलाइन भी आप कर सकते हैं। तो डिफरेंट टाइप के यहाँ पे आपको फीचर्स देखने को मिल रहे हैं। कलर अगर आपको चेंज करना है तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको टेक्स्ट को हाईलाइट करना है तो हाईलाइट भी कर सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे फॉर्मेटिंग फीचर्स होते हैं जिनको कि आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यूज़ कर सकते हैं। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अब बात करते हैं फॉर्मेटिंग को कॉपी करने की। मतलब कि आपके स्लाइड में कोई फॉर्मेटेड टेक्स्ट है तो उन टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग को कॉपी करके आप दूसरे टेक्स्ट पर अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर मान लीजिए आपने अपनी स्लाइड में इस तरीके से टेक्स्ट लिखे जिसमें कि आपने ब्लू कलर लगा रखा है और फॉन्ट इफेक्ट को अप्लाई कर रखा है, साथ ही साथ आपने यहाँ पे साइज को भी इंक्रीज कर रखा है। अब इसके अलावा मान लीजिए आपके प्रेजेंटेशन में कुछ और टेक्स्ट दे रखे हैं, मतलब कि इस पर तो फॉर्मेटिंग अप्लाई की हुई है और ये जो टेक्स्ट है इन पर फॉर्मेटिंग अप्लाई की हुई नहीं है, लेकिन आप चाहते हैं कि जो फॉर्मेटिंग है इसको कॉपी करके इन पे भी अप्लाई किया जा सके, तो किस तरीके से कर सकते हैं। तो इस काम को करने के लिए आप यूज़ करेंगे फॉर्मेट पेंटर टूल का, जो कि आपको होम टैब के क्लिपबोर्ड ग्रुप में देखने को मिल जाता है। ये आप लोग देख सकते हैं, ये होता है फॉर्मेट पेंटर। तो इसको जो मैं आपको ऑलरेडी प्रैक्टिकली करके दिखा चुका हूँ, तो यहाँ पे जो मैं इसको दोबारा से प्रैक्टिकली करके नहीं दिखा रहा हूँ। अगर आप लोगों को नहीं पता है तो इस चैप्टर के पार्ट वन में जो मैं इसको एक्सप्लेन कर चुका हूँ, उस वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा। अब हम डिस्कस करेंगे डिफरेंट व्यूज़ को। तो देखिए PowerPoint में आप जो अपनी स्लाइड को डिफरेंट व्यूज़ में देख सकते हैं, जिसमें कि आपको मिल जाता है normal view, slide sorter view, इसके अलावा note page and slide show view भी देखने को मिल जाता है। तो बाय डिफॉल्ट जो व्यू होता है वो होता है आपका नॉर्मल व्यू। तो PowerPoint में कुछ इस तरीके से व्यूज आ रहे होते हैं जिनको कि आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग यूज कर सकते हैं। तो चलिए इन सारे व्यूज को वन बाय वन डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे नॉर्मल व्यू को। तो नॉर्मल व्यू की अगर हम बात करें तो ये आपका डिफॉल्ट व्यू होता है जिसमें कि आप प्रेजेंटेशन को एडिट करते हैं। मतलब कि जिस मोड में आप प्रेजेंटेशन को बनाते हैं वो आपका जो है नॉर्मल मोड होता है, जो कि कुछ इस तरीके से देखने को मिलता है। आप जो यहाँ पे स्लाइड को ऐड करते हैं और जितनी भी स्लाइड्स होती हैं वो इस तरीके से यहाँ पे डिस्प्ले होती रहती हैं। तो इस व्यू को नॉर्मल व्यू बोला जाता है। इसमें जो आप टेक्स्ट को ऐड कर सकते हैं, ग्राफिक्स को ऐड कर सकते हैं, साउंड्स को ऐड कर सकते हैं। इसके अलावा जो एनिमेशन इफेक्ट होते हैं या फिर जो ट्रांजिशन इफेक्ट होते हैं उनको भी अप्लाई कर सकते हैं। बात करते हैं अगले व्यू की, जो कि है स्लाइड शॉर्टर व्यू। तो स्लाइड शॉर्टर व्यू जो है आपको मिनिएचर व्यू में जो है सारी स्लाइड्स को डिस्प्ले कराता है। मतलब कि प्रेजेंटेशन में जितनी भी स्लाइड्स हैं उन सबको जो आप मिनिएचर व्यू में देख सकते हैं। और इस व्यू में जो है आपको स्लाइड हॉरिजॉन्टली रो वाइज देखने को मिलती हैं। मतलब कि कुछ इस तरीके से व्यू आता है जिसमें कि मिनिएचर फॉर्म में आप सारी स्लाइड्स को देख सकते हैं। और ये व्यू जो है ऐसे केस में ज़्यादा यूजफुल हो जाता है जब आपको जो है कई सारी स्लाइड में एक ही बार में चेंजेस करना हो। तो आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं अगले व्यू की, जो कि है स्लाइड शो व्यू। तो स्लाइड शो को मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ। स्लाइड शो में जितनी भी स्लाइड्स होती हैं आपकी वो वन बाय वन करके फुल स्क्रीन पर आपको दिखाई देती हैं, जिससे कि जब आप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं तो सारे स्लाइड्स को आप वन बाय वन करके फुल स्क्रीन पर एक्सप्लेन कर सकें। तो बेसिकली इस व्यू में जो स्लाइड होती है वो पूरी स्क्रीन पर आपको देखने को मिलती है।
मतलब कुछ इस तरीके से फुल स्क्रीन पर आपको Slide देखने को मिल जाती हैं। और इस व्यू के लिए जो शॉर्टकट की होती है F5, जिसका यूज़ करके जो आप Slide शो को स्टार्ट कर सकते हैं। बात करते हैं अगली व्यू की, जो कि है नोट पेज। तो नोट्स पेज की अगर हम बात करें तो ये आपको देखने को मिल जाता है व्यू टैब के अंदर, और ये जो है नोट पेज को डिस्प्ले करता है सेलेक्टेड Slide के लिए, जहाँ पे कि अगर आप चाहें तो उस Slide के बारे में एडिशनल इन्फॉर्मेशन टाइप कर सकते हैं। और जो भी इन्फॉर्मेशन आप नोट पेज में डिफाइन करेंगे वो इन्फॉर्मेशन जो है प्रेजेंटेशन के टाइम पे विजिबल नहीं होगी। मतलब कि ये इन्फॉर्मेशन जो है सिर्फ और सिर्फ स्पीकर के लिए होती है, जो पर्सन प्रेजेंटेशन दे रहा है उसके लिए होती है, जिससे कि प्रेजेंटेशन देते टाइम वो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को याद रख सके। जैसे कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं, जैसे ही आप नोट पेज व्यू में Slide को ओपन करेंगे तो इस तरीके से एरिया मिल जाएगा जहाँ पे कि आप इस वाली Slide के बारे में इन्फॉर्मेशन लिख सकते हैं। और जब आप प्रेजेंटेशन देंगे तो ये वाली जो इन्फॉर्मेशन होगी वो डिस्प्ले नहीं होगी, सिर्फ और सिर्फ ये Slide डिस्प्ले होगी। ये वाली इन्फॉर्मेशन सिर्फ आपको कंप्यूटर की स्क्रीन पर दिखाई देगी, बाकी लोगों को बड़ी स्क्रीन पर दिखाई नहीं देगी। तो मुझे लग रहा है आप लोग को ये भी क्लियर हो गया होगा। बात करते हैं अगली व्यू की, जो कि है रीडिंग व्यू। तो ये व्यू जो है Slide शो की तरह ही होता है, लेकिन रीडिंग व्यू में title bar and status bar जो है डिस्प्ले होती रहती हैं, जबकि जो Slide शो व्यू होता है उसमें आपको कोई और बार देखने को नहीं मिलती है। और ये वाला जो व्यू है काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होता है जब आपको अपने प्रेजेंटेशन को रीड करना हो और साथ साथ जो है आपको Slide शो में नेविगेट करना हो, मतलब कि आपको स्लाइड्स में आगे पीछे जाना हो, तो ये व्यू जो है काफ़ी ज़्यादा यूजफुल हो जाता है। और साथ साथ इस व्यू में आप दूसरे प्रोग्राम में भी स्विच कर सकते हैं, क्योंकि इस व्यू में आपको टास्क बार भी देखने को मिल जाती है, जबकि Slide शो व्यू में आपको टास्क बार देखने को नहीं मिलती है। तो चलिए इन सारे व्यूज़ को हम प्रैक्टिकली भी देख लेते हैं, जिससे कि आपको पता चल सके कि आप इन व्यूज़ को किस तरीके से स्टार्ट कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ PowerPoint में करते हैं, तो अभी जो व्यू देख रहे हैं आप, ये है हमारा नॉर्मल व्यू। इसमें जो हम एडिट कर सकते हैं, अगर मुझे कुछ एडिट करना है तो मैं एडिट कर सकता हूँ, कुछ टेक्स्ट ऐड कराने हैं तो उनको भी ऐड करा सकता हूँ। इसके अलावा यहाँ पे फॉर्मेटिंग कर सकता हूँ। तो ये हमारा डिफॉल्ट व्यू होता है जिसमें कि हम प्रेजेंटेशन को बनाते हैं। अब हम बात करते हैं दूसरे व्यूज़ की। तो उन व्यूज़ में जाने के लिए आपको जो है यहाँ पे व्यू टैब मिल जाता है, इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं बहुत सारे व्यूज़ आपके सामने दे रखे हैं। जैसे कि यहाँ पे दे रखा है Slide सॉर्टर व्यू, तो इस पर हम क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक करेंगे तो देखिए इस तरीके से जो हमें मिनिएचर फॉर्म में जो है स्लाइड्स देखने को मिल रही हैं। इसके अलावा मैं क्लिक करता हूँ नोट पेज पे, तो आप लोगों को जो है इस तरीके से Slide देखने को मिलेगी और यहाँ पे जो आप कुछ भी नोट टाइप कर सकते हैं जो भी आपको टाइप करना है। और ये नोट जो है Slide शो के टाइम पे डिस्प्ले नहीं होगा, ये सिर्फ और सिर्फ आपके नॉलेज के लिए, अगर आप चाहें तो अपने कंप्यूटर पे देख सकते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे रीडिंग भी दे रखा है, इस पर हम क्लिक कर देते हैं। जैसे मैंने क्लिक करा है तो देखिए यहाँ पे जो है टाइटल बार डिस्प्ले हो रही है और नीचे स्टेटस बार आ रही है और साथ ही साथ यहाँ पर टास्क बार भी डिस्प्ले हो रही है। जबकि अगर हम बात करें Slide शो व्यू की, तो उसमें जो आपको ना ही तो टाइटल बार देखने को मिलती है और ना ही status bar and task bar देखने को मिलती है। देखिए यहाँ पे जो मैं आपको Slide शो मोड में जो है इस प्रेजेंटेशन को ओपन करके दिखाता हूँ। Slide शो में प्रेजेंटेशन को देखने के लिए यहाँ पे देखिए आ रहा है Slide शो टैब, इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखिए आपको मल्टीपल ऑप्शन देखने को मिल रहे हैं। अगर आपको बिगनिंग से स्टार्ट करनी है तो आप जो है पहला वाला ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे और जिस Slide पर आप करंटली हैं अगर उससे स्टार्ट करनी है तो आप जो है इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे फर्स्ट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेता हूँ। मैं क्लिक करूंगा तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं स्लाइड शो मोड जो है यहाँ पे ऑन हो गया है। और यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ना ही तो टाइटल बार आ रही है और ना ही स्टेटस बार आ रही है, और साथ साथ टास्क बार जो है वो भी हाइड हो गई है, मतलब कि कोई और बार जो है यहाँ पे देखने को नहीं मिल रही है। तो इस व्यू को जो हम प्रेजेंटेशन के टाइम पे यूज़ करते हैं, एक एक करके जो हम सारी स्लाइड्स को फुल स्क्रीन पर डिस्प्ले करा सकते हैं। इसके अलावा देखिए यहाँ पे व्यू में एक आउटलाइन व्यू भी दे रखा है, इस पर अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो आपको सारी स्लाइड्स की आउटलाइन देखने को मिल जाएगी। इस तरीके से जो है डेटा देखने को मिल जाएगा, मतलब कि सभी स्लाइड्स की जो है यहाँ पे समरी आ रही है, जिसको कि आप यहाँ पे इजीली रीड कर सकते हैं। और इसके अलावा देखिए बॉटम पे यहाँ पे व्यू बटन आ रहे होते हैं, तो इन पे क्लिक करके भी आप किसी भी व्यू में स्विच कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए रीडिंग व्यू आ रहा है, इस पर मैं क्लिक करूंगा तो रीडिंग व्यू में जो है मेरी स्लाइड कन्वर्ट हो गई है। इस लास्ट वाले पे क्लिक करूंगा तो स्लाइड शो स्टार्ट हो जाएगा। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे स्लाइड शो स्टार्ट हो गया है। तो इस तरीके से नीचे आपको बटन भी मिल जाते हैं, उनका यूज़ करके भी आप किसी भी व्यू में स्विच कर सकते हैं। तो आई होप आप लोग को सारे व्यू क्लियर हो गए होंगे। अब हम बात करेंगे कि PowerPoint को हम किस तरीके से एग्जिट कर सकते हैं। तो देखिए एग्जिट करना या क्लोज करना बात एक ही है, जिसको कि मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ। क्लोज करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, फाइल टैब में जाएंगे तो यहाँ पे जो है आपको एग्जिट का ऑप्शन मिलेगा। अगर एग्जिट का ऑप्शन नहीं मिलता तो यहाँ पे आपको क्लोज का ऑप्शन मिलेगा, उस पर आप क्लिक कर सकते हैं। इसके अलावा टाइटल बार पे आपको क्लोज बटन मिल जाता है, जो कि कुछ इस तरीके से आ रहा होता है। तो इस बटन पर क्लिक करके भी आप PowerPoint को क्लोज कर सकते हैं। तो आई होप आप लोग को ये चीज़ भी क्लियर होगी होगी। और स्टूडेंट इसी के साथ जो है आपका ये चैप्टर पूरा फिनिश हो गया है। इस चैप्टर में जितने भी टॉपिक थे उन सबको मैंने एक्सप्लेन कर दिया है। आई होप आप लोग को सारी चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। अगर आप लोगों को कोई डाउट रह जाए तो आप लोग कमेंट करके पूछ लेना, मैं आपका डाउट क्लियर कर दूंगा। अगले वीडियो में PowerPoint पर बेस्ड एक और चैप्टर को हम स्टार्ट करेंगे, तो वहाँ पे जो हम PowerPoint के बारे में एडवांस चीज़ों को सीखेंगे। तो स्टूडेंट आज की इस वीडियो में इतना ही। Thanks for watching.